हाय गाइस, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे CTET के प्राइमरी क्लास के कुछ मैथ के प्रश्न और कुछ मैथ की पेडागोजी के। ये भाग सात है, इससे पहले हमने छः भाग बना के डाल दिए, उन्हें भी आप देख लीजिए। चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो का पहला प्रश्न आपके सामने। इसमें देखिए कह रहा है, कक्षा एक के एक शिक्षक ने एक विद्यार्थी को सभी वस्तुओं की गणना करने के लिए कहा। सभी वस्तुओं का मतलब जितनी भी उसमें अलग अलग विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ हैं, जैसे उसमें कुछ पेन हैं, कुछ रबड़ हैं और कुछ शार्पनर हैं। तीनों की संख्या अलग अलग पूछी गई है उससे, और उसने अलग अलग संख्या में दिया है कि दो पेन हैं, पाँच उसके रबड़ हैं और तीन शार्पनर हैं। तो इस प्रकार इसमें जो है उसे आंसर देने में किन सिद्धांतों पर कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है? तो देखिए इसमें अमूर्तन और असंगत क्रम का सिद्धांत का एक उन्हें कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर फोर सही है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए इसमें कहा इन्होंने संख्याओं के संदर्भ में प्राथमिक कक्षा के बच्चे अर्थात वे बच्चे जिनका आयु वर्ग आठ से नौ वर्ष है, निम्नलिखित में से किस समुच्चय में प्रवीण हैं? तो इसमें जो है जो प्राइमरी वर्ग के जो विद्यार्थी होते हैं वो पंक्तिबद्धता, वर्गीकरण और प्रतिवर्तता में जो है प्रवीण होते हैं। तो इसका ऑप्शन तीन सही है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इसमें इन्होंने कहा है प्रश्न में, गणित के कक्षा कक्ष में दृष्टिबाधितों के लिए निम्नलिखित में से किनका प्रयोग शिक्षा के साधनों के रूप में किया जा सकता है? यहाँ आपको ध्यान देना है कि केवल दृष्टिबाधितों के लिए जो सहायक होते हैं साधन, उनको ही हमें लेना है। तो आप इसमें देखेंगे, एक तो आपका ट्रेलर का गिनतारा, ये दृष्टिबाधितों के लिए काम आता है, और एक कंप्यूटर है और एक जियो बोर्ड है। ये तीन जो है ऐसे वो हैं साधन जिन्हें दृष्टिबाधित छात्र उपयोग करते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इस प्रश्न में देखिए कहा इन्होंने, वास्तविक जिंदगी से गणित का संबंध बनाने के लिए और अंतर विषयों को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किन मूल्यांकन योजनाओं का उपयोग किया जा सकता है? तो देखिए इन्होंने जो कहा है, वास्तविक ज़िंदगी से गणित का संबंध बनाने के लिए, तो वास्तविक ज़िंदगी देखिए आपका क्षेत्रीय भ्रमण और सर्वेक्षण और उसका परियोजना, ये इसके जो है मूल्यांकन योजनाओं का उपयोग किया जाता है। इनका जो है एक तो क्षेत्रीय भ्रमण, सर्वेक्षण और परियोजना। तो इसका ऑप्शन जो सही होता है ऑप्शन नंबर थ्री सही होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो इस प्रश्न में देखिए कहा इन्होंने कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों को माप का संदर्भ पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। जब भी हम माप का संदर्भ पढ़ाते हैं सबसे पहले हम जो है अप्रमाणिक मापों के बारे में बताएंगे बच्चों को, अप्रमाणिक बता देंगे उसके बारे में, फिर हम प्रामाणिक मापों के बारे में बताएंगे। तो इसमें जो आपका ऑप्शन सही होता है प्रामाणिक मापों का उपयोग अप्रामाणिक मापों के बाद करना चाहिए, यानी कि सबसे पहले हमें जो बच्चों को बताना है माप के बारे में वो अप्रामाणिक होनी चाहिए, फिर बाद में हमें प्रामाणिक के बारे में बताना चाहिए। जैसे कोई उनकी गलतियां हों तो उसमें जो है उन्हें उसका आभास होना चाहिए। तो इसका ऑप्शन सही होता है फर्स्ट। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है देखिए, कक्षा चार के अधिकतर शिक्षार्थी सोचते हैं कि दो संख्याओं के गुणन से प्राप्त संख्या सदैव दोनों संख्याओं से बड़ी होती है। आप यह कैसे प्रदर्शित करेंगे कि यह सदैव सत्य नहीं होता? देखिए आपको मैं बता दूं कि अगर कोई दो संख्याएं हैं, जैसे एक गुणा तीन है, इसका गुणा करेंगे तो सदैव इन्होंने कहा है दोनों संख्याओं से बड़ी होती है। तो देखिए दोनों संख्याओं का मतलब तीन आ गया यहाँ पर, तो ये तो इसके बराबर हो गया। अगर एक का गुणा अगर हम कहें कि जीरो दशमलव पाँच में गुणा करें तो कितना आएगा, वो पॉइंट फाइव आएगा। देख रहे हैं इससे ये मतलब छोटा हो गया और इससे इससे भी छोटा है और ये इसके बराबर है। और इस जगह पर अगर हम मान लीजिए ऐसी संख्या ले लें जैसे एक बट्टे दो गुणा एक बट्टे दो ले लें, यानी कि पॉइंट फाइव गुणा पॉइंट फाइव ले लें, तो ये जो आएगा जीरो दशमलव पॉइंट टू फाइव आएगा। तो आप देख रहे हैं इससे भी ये छोटा है, इससे भी ये छोटा है, तो ये गलत साबित होगी। लेकिन आप बच्चों को कैसे बताओगे जो है, और वो भी कौन सी क्लास के बच्चे हैं, फोर्थ क्लास के बच्चे हैं। तो हम इसके लिए हमारे पास एक ग्रिड पेपर होता है, उस पर दो संख्याओं के गुणन को शो कराएंगे बच्चों को, बच्चों को आभास कराएंगे। देखो कि ग्रिड पेपर से उस पर एक ऐसा सिस्टम होता है, बच्चे आसानी से समझ लेते हैं उस पर। तो ये वाला इसमें देखो ऑप्शन सही है, ग्रिड पेपर पर दो दशमलव संख्याओं के गुणन को प्रदर्शित करके हम उनको ये दिखा सकते हैं कि जो ये कथन है वो सदैव सत्य नहीं होता, असत्य भी हो सकता है। तो आपका ये प्रश्न वाला ये इसके लिए आंसर जो सही है ऑप्शन नंबर तीन सही होता है। चलते अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न देखिए आपके लिए दे यहाँ पे दो दशमलव संख्याओं के योग की संकल्पना को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से शिक्षण अधिगम का कौन सा साधन सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सबसे अच्छा जो है दशमलव संख्याओं के योग की अगर बात आए तो केवल ग्राफ पेपर ही एक ऐसी चीज़ है जिससे हम बच्चों को अच्छी तरह से इस बिंदु को समझा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका सही होता है टू, ग्राफ पेपर। चलते हैं अगले प्रश्न की। देखिए ये भी प्रश्न बहुत अच्छा है। गणित से भयभीत होने और उसमें असफल होने के लिए निम्नलिखित में से किसे एक कारण नहीं माना जा सकता? ये नहीं माना, ऐसा कौन सा कारण है वो नहीं है जिससे गणित से भयभीत होने का और उसमें असफल होने का कारक नहीं है ना। तो देखिए इसमें इसे भी माना सक, मान सकते हैं, प्रतीकात्मक गणित की संरचना को भी मान सकते हैं, उससे बच्चों को भय लगता हो, कच्चा कच्छ के अनुभव से भी भय लगता हो। लेकिन लैंगिक भेद को इसमें नहीं रखा गया है। लैंगिक भेद से इसे कोई संबंध नहीं चीज़ का कि लैंगिक भेद का मतलब कि लड़कियां भयभीत ज़्यादा होती हैं या लड़के ज़्यादा भयभीत होते हैं या लड़के ज़्यादा असफल होती हैं या लड़के ज़्यादा असफल होते हैं, ऐसा इसमें कोई जिक्र नहीं किया गया है। लैंगिक का ये इसमें नहीं आता। तो इसका जो ऑप्शन माना जाएगा कि कौन सा कारक नहीं है, कारण नहीं है, तो आपका लैंगिक भेद ऑप्शन नंबर थ्री सही होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो देखिए इस प्रश्न में कहा है उन्होंने दो अंकीय संख्या को दूसरी एक अंकीय या दो अंकीय संख्या से गुणा करने की प्रक्रिया को समझने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व जानकारी होना, होना आवश्यक है। तो देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर दो अंकों की संख्या या एक अंक की संख्या है, जैसे मान लीजिए कि आपको सत्ताईस गुणा तीन कराया है, एक ये दो अंकों की संख्या एक अंक की संख्या, इसका इसमें मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले आपको देखो गुणा आना चाहिए कि दोनों गुणा कैसे किया जाता है। गुणा कर रहे हैं तो गुणा तो आना जरूरी है, लेकिन कभी कभी हम इसे सरल बनाने के लिए हम इसे तोड़ लेते हैं। जैसे मान लीजिए बीस प्लस सात गुणा तीन, तो हमें ये योग भी आना चाहिए कि हमें योग किसमें गुणा में योग की भी जरूरत पड़ सकती है। अब ये वितरण नियम बनाएंगे इसे, जैसे बीस गुणा तीन प्लस सात गुणा तीन, तो हमें जो है इसमें वितरण नियम की भी आवश्यकता होनी चाहिए, क्योंकि हम गुणा वितरण नियम का भी उपयोग करके कर सकते हैं। तो यानी कि अब आप देख रहे होंगे कि जब गुणा करना तो गुणा की तो हमें जानकारी होनी चाहिए। दूसरी चीज़, हम इसे दो भागों में तोड़ के गुणा करेंगे तो उसमें हमें योग की भी जरूरत पड़ सकती है, योग पर वितरण के रूप में। तो आपको इस प्रश्न में देखना चाहिए कि दो अंकीय या दो अंक की संख्या का गुणा एक अंकीय में करें चाहिए, चाहे दो अंकों की संख्या से गुणा करें उसे, लेकिन उसमें जो आपको गुणन योग व वितरण नियम के रूप में आपको जो जानकारी होना आवश्यक है। चलते अगले प्रश्न की ओर।
देखिए, इस प्रश्न में आपसे इन्होंने कहा है किसी आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई का तीन गुना है, इसकी चौड़ाई वर्ग की भुजा का आधा है, जिसका परिमाप बहत्तर सेमी है। अगर वर्ग का परिमाप बहत्तर सेमी है तो वर्ग की भुजा जो होगी वो अठारह होगी, क्योंकि वर्ग की भुजा अठारह है तो चारों तरफ से चार भुजा हो जाती है, चार को गुणा कर देंगे इसमें तो देखिए अठारह चौक बहत्तर होता है, इसलिए उसकी भुजा अठारह हो गई। अब भुजा अठारह है वर्ग की, तो इसकी चौड़ाई कितनी होगी? वर्ग की भुजा का आधा है, तो वर्ग की भुजा में दो का कर देंगे, आधा हो जाएगा नौ, तो नौ क्या हो गई? नौ हो गई आपकी आयत की चौड़ाई। तो आयत की लंबाई निकालेंगे तो उसकी तीन गुनी है, वो सत्ताईस हो जाएगी। अगर आयत की लंबाई और चौड़ाई मिल जाए तो उसका आपको निकालना है परिमाप। तो नौ और सत्ताईस को जोड़ेंगे, क्योंकि जो परिमाप का जो फॉर्मूला होता है दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, तो लंबाई और चौड़ाई को जोड़ देंगे तो ये होता है छत्तीस, छत्तीस में दो गुणा कर देंगे तो बहत्तर होता है। परिमाप हमारा इसका बराबर हो गया किसके? वर्ग के, क्योंकि वर्ग का भी परिमाप बहत्तर है, इसका भी परिमाप बहत्तर है। तो पहली चीज तो यहाँ समझ लीजिए कि बहत्तर दोनों का है, परिमाप बराबर है, तो ऑप्शन नंबर आपका चौदह सही निकल रहा है। लेकिन और ऑप्शन है कि आयत का परिमाप वर्ग के परिमाप से कम है, तो ये भी गलत हुआ। दोनों का क्षेत्रफल बराबर है क्या? क्षेत्रफल निकालेंगे, सत्ताईस गुणा नौ करेंगे तो उसका अलग आएगा और अठारह का वर्ग करेंगे उसका अलग आएगा। क्योंकि अलग क्यों आएगा कि अठारह में आप देख रहे हो दो एक कॉमन, यानी एक दो गुणनखंड है अठारह का, लेकिन यहाँ दो गुणनखंड है ही नहीं, तो गुणा करेंगे स्वाभाविक है उनके आंसर अलग अलग आएंगे। आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल से अधिक है, तो यहाँ जो उल्टा दिया है आयत का क्षेत्रफल जो है ज़्यादा है वर्ग के क्षेत्रफल से, ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर हम निकाल रहे हैं अठारह का आप वर्ग कर लीजिए और नौ गुणा सत्ताईस कर लीजिए, तो जो, जो है वर्ग के क्षेत्रफल जो है वो ज़्यादा निकलता है, आयत का क्षेत्रफल कम निकल रहा है। तो देखेंगे इसका ऑप्शन जो सही हो रहा है वो इनके दोनों के परिमाप बराबर निकल रहे हैं, तो यही ऑप्शन इसका सही है। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.